मार्केट अभी तीन मिनिट पहले बंद हुआ है तो सबसे पहले देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की क्लोजिंग क्या आई है आज पहली बार है मार्केट आफ्टर ए लॉंग टाइंग कि आफ्टर ए लॉंग टैंक 20 यह में के नीचे बंद दिया है इसके बावजुद मैं बोलता हूं मार्केट वेनेश्डे को गैप आफ ओपनिंग करेगा गैप आप ओपनिंग करेगा जबकि मैं मंदी में हूं मैंने आपको डाटा देखके लिखा है कि तेरा नौसो एक्सेट भी आएगा नेक्स्ट विक का टार्गेट दिया आपने देखा होगा लेकिन मैं मंड वेनेश्डे को गैप आप ओपनिंग क्यों बोल रहा हूं वह भी समझाऊंगा अब हुआ है टू थर्टीएट क्लोजिंग अब यह आई जाएगी दो मिनिट में पहले जब तक हम लोग को डिसकस कर लेता है यह देखिए एसल टेक नाइन फॉर्टी थ्री तक चला गया आज इस सुबह आप लोगों मैंने आवर्ली चार्ट दिखा के हेड और शोल्डर का पैटन दिखाया था तो दिस इस कोई टेक्निकल प्योर टेक्निकल सौर रुपे गिरेगा बोला था नो दिया था वीडियो में कि अगर इसका आवर्ली चार्ट में अगर ब्रेकडाउन जो है वॉल्यूम के साथ आता है तो यह एस से लिटेक का आवर्ली चार्ट है देखिए वन आवर यहां दिखा हुआ है वन आवर ठीक है अब आप देखो यह एड़ें शोल्डर यह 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 है हैं ओगिया यह यह राइड शोल्डर हो गिया ठीक है और यह जो यह केंदल नहीं जो ब्रेकडाउन दिया है दिस केंडल यह िरह कंड़लन सा नीचे देखएगी कितना तकड़ा वा इसकी नीचे को आलो वालुम वाज वह अबम ऐवरेज एंड लई को सी की लाइन ये जो लाइन दिखरी यह आशट की बिफोर मार्केट ओपनिंग बता दिया था और इसका टार्गेट आता है 883 883 कैसे आता है और आज का लोग कितना बन गया वो भी देख लेता है आज का लोग बना इसका 941.60 हमारा ब्रेकडाउन पॉइंट था यह वाला 983 नो सो तिरासी का ब्रेकडाउन था इसका और ब्रेकडाउन की केंडल मैं मैंने ख़ली इतना ही बोला था कि वॉल्यूम होना चीए तो यह आएंड लेकडाउन दिया और यहाँ पर आप देख सकतो जबबरदस्त वॉल्यूम था ठीक है और उसके बाद लास्ट केंडल और फूर्टा फूर्टा होता है यह जो хоч लांड कनेक करती है लेफ शुल्डर हेडं को और राइट शूल्डर को जो कनेक करती है इसको नेक लाइन बोलते हैं नेक लाइन के नीचे अगर रेड केडल की closing आ जाए तो इसको breakdown बोलते है, breakdown के बाद target क्या निकलता है, जितना इस head की size होती है, यहां से लेके यहां तक, जो head की size है, यह 100 point की size है, कितनी size है, 1066 से लेके, 966 का size है, 966, तो 100 point, तो 100 point breakdown से गिनेंगे हैं लोग, 983 breakdown point था, कि 983 की नीचे ब्रेकडाउन था और 100 पॉंट का टार्गेट कितना आएगा 883 का मिनिमम टार्गेट इसमें लेके चल सकते हैं यह मैंने सुबह यह आप लोग को बढ़िया से बताया तो इस इस कॉल्ड क्लास एंड टेकनिकल ठीक है तो आप लोग वेबिनार जोइन करना तो बढ़िया जल्दी कर लेना अना सीट कम बचिए आने वाली वेबिनार्स में पंदरा हजार से दीस जार रहेगी कोई भी डिसकाउंट नहीं कुछ भी नहीं क्या कुछ भी हो जाए चाहे दो ही बंद्य आये चाहे चाहे चार ही आये को अधिकत नहीं ठीक है लेकिन और वाट्सप नमबर पे 9635476788 पे आपको अपना नाम अपनी सिटी का नाम और अपनी एक सेलफी फोटो वाट्सप करना है फोटो मतलब यह नहीं कि आप अपना आधार काड और यह पैन काड वगर भीज़ दो मुझा आइडिनिटिव प्रूफ नहीं चाहली आपकी फोटो च कट और इसने आज कितना जबर्दस वाल दिया यह आपको बिफोर मार्केट ओपनिंग दे दिया जबकि मार्केट आज तेज खुला था तो भी इसने काम किया अब आज का स्टॉक बीपी सेल ज़रूर नहीं चला एक बार स्टॉप लास हुआ सेकेंड टाइम नहीं हुआ ल इसने का बहुत बड़ा संबंद है तो कुरूर मुझे लगता है यहां से 41 रुपय तक जाएगा 4100 तक जा सकता है 3850 चल रहा है फर्वरी की कुनिस तरिक तक यह 404050 तक जा सकता है कुरूर फोर थाजन फिप्टी तक अभी चल रहा है 3852 ठीक है और इसका स्टॉप लोस रहेगा 3760 ठीक है 3760 आपका स्टॉप लोस रहेगा और टार्गेट है 4050 प्लस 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 एक ताली सो भी जा सकता है तो यह भी आपको बता दिया इसलिए भी भागेगा श्योर शॉट यह फर्वरी सीरीज में यह 450 को जरूर क्रॉस करेगा मैं इतना बोल सकता हूं को 450 को जरूर क्रॉस करें अब आजयते हैं निफ्टी में निफ्टी मेंने बोल दिया कि यार एप खुलेगा यह भी मैं दिखा दे तो मैंने डाला कि नहीं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि इतने फ्रिक्वेटली मैं वीडियो बना रहू हूं वो काफी है इसके बाद और मैंने आपको समझा भी लिखिया उसका रिजन भी समझा दूंगा ऐसे नहीं हावा मैं बोल रहा हूं मैं ठीक है तो पहले मैं आपको वह पोस्ट दिखा तो मैंने तीन यूंतिस पर अपने दोस्ट को भी लिखा कि यह निफ्टी वेड़नेश डेको गैप अप होगा क्या होगा कि यह देखे यह पोस्ट है आप देख सकते हो क्या लिखा यूज गेप अपन वेनेश डे थी ट्वंटीन पीम यूज गेप अपन वेनेश डे और जब हम लोग डिसकस कर रहे थे दो तीन दिन पहले जनवरी 22 को डाटा तो मैंने उसको यह भी लिखा था कि 14000 भी टूट सकता इस डाटा को देख के वह तो आप लोगोंने डाटा का वीडियो भी बनाया था तो मार्केट तो अब यह रिस हुआ लेकिन क्यों मार्केट ऊपर खुलेगा वह भी रिजन समझाता हो तो पहले निफ्टी के चार्ट पे जाते हैं लोग निफ्टी का डेली चार्ट आज की क्लोजिंग आ दो सपोर्ट तो दिया देखें दो बार मार्केट ने 221 और 221 का लोग बनाया था इसने आठ जन्वरी को 221 का लोग बनाया था ज्यान दीजेगा मेरी बात को आठ जन्वरी को 221 का और अठारा जन्वरी को 222 का लोग बनाया तो यह डबल बोटम के नीचे भी आज चला गया चार पॉइंट से यह देखें यह दो लोग जो है ना 221 और 222 के लोग थे यह सपोर्ट था बड़ा 221 का लोग है और 222 का लोग और आज 218 का लोग अभी भी आप ट्रिपल बोटम भी बोल सकते हो क्योंकि 218 कोई इसको ब्रीच नहीं बोलते है तो यहां पर एक सपोर्ट पॉइंट यह यहां पर डिमांड जोन है यहां बनाया इसने टारिख को अठारा तरीको बनाया था इसने दोसोईस का लोग और आज 208 का लोग तो यह निलूद डिक्ष्ट दिया है आफ्टर गोदील व Khallah रहिए लॉंग टैंड चांब दिकाता हूं है दो सो अठावन आप देखिए बीस एम है और दस एम है कितनी है चारसो दो तो दो सो अठावन के नीचे आज क्लोज दिया बहुत बड़ी बात हो कि मैं निफ्टी का कोई आपको प्रेडिक्शन नहीं दे रहो खाली समझा रहो टेक्निकल अब आप देखो यह कब किया दा ट्वंटी यह मैं के नीचे लास्ट कब क्लोजिंग किया था इसने यह देखिए यहां पने ही वहा था इसका क्लोज इसके बाद इसने कभी भी क्लोज नहीं किया चौदा आठ के बाद चौदा अगस्त के बाद पहली बार है कि आज इसने ट्वंटी यह मैं के नीचे और आज 25 जनवरी को इसने डिपब्लिक डे से भी एक दिन पहले इसने क्या किया वहां से देखे क्या होगा वहां से मार्केट भागा था ठीक है यहां से मार्केट एक बार भागेगा अब क्यों भागेगा इतना जबकि 20 एमें के नीचे क्लोजिंग किया है त्रीपल बॉटम के आसपर यह दो लास्ट के दो बॉटम भी तोड़ा है और तीनो रेड़ के इंटल है तो यह तो खराब सिंगनल है यह तो मंदी होना चाहिए वेनेस डेगों फिर भी मैंने लिखा है गैप क्यों लिखा है सिखिए मैंने आप लोग को स 101 आ चुक है स्वरी 1.01 आ चुक है यानी की लग बग वन आ चुक है लग बग वन तो मंडे को साथ 100 या देड़ा वोट तेज खूलेगा डायेक्ट लेक्ट के ओपनिंगी के ओपनिंग ही तेज होगी 1001 का पीसी यार पे यूँका शेल इने बूल मार्केट ठीक है अब यह म का मार्केट या क्या बोलते हैं बहार के जितने भी मार्केट है वो तो अपने चाल चलेंगे नकल तो वहां अगर बुलिश चाल हो गई तो हमको तो अटोमेटिकली गेप खुलना हो पड़ेगा तो आज मौका अच्छा था को प्रॉफिट भूग करने का लेकिन इसने क्या चाल खेली इसने जानबुच के 20 EMA के नीचे क्लोज किया ताकि सब लोग मंदी में आ जाए और मैंने आप लोग को एक फॉर्मूला सिखाया था किसी भी लेवल को टूटा हुआ तब मानो जब उसके नीचे दो क्लोजिंग हो जाए कितनी हो जाए दो कंजि यह में तूट चुका है यह मेरा प्रिंसिपल आप जिंदिगी पर के लिए गांट बाल दो आपको काम आएगा जिंदिगी पर काम आएगा यह प्रिंसिपल टू क्लोजिंग्स कर्फोर्मेशन होता है ठीक है तो यह निफ्टी में मैंने इसलिए आपको बोला कि यह गैप खुलेगा इंस्पाइट ऑफ सच वीग क्लोजिंग ऑन दाउन साइट और मॉस्ट दे लोज मैं बोला हूं गैप खुलेगा सौसे डेड़ सुपर अब आ जाते हैं निफ्टी का फंदरा मिनिट का चार्ट भी हम लोग देख लेते हैं यह तो हमने एच सेल का तो फंदरा मि निफ्टी का नाम से खुलेगा इसका नाम चेंज करना पड़ेगा इसका है अब निफ्टी का फिर से बनाना पड़ेगा निफ्टी का फिर से बनाना तो आपके सामने इसका नाम यह ओगा अब मैं कि यहां पर निफ्टी का फंदरा मिनिट का चार्ट लेगा तो एफ और ठीक है 15 मिनिट्स ओ है है जिंदा है निफ्टी का 15 मिट का चार्ट है इसका नाम में अभी आप देखें निफ्टी के 15 मिट में चार्ट में क्या दिखा रहा है इस कैंडल ने ब्रेक्डाउन दिया और इस कैंडल ने हलका सा चार्ट आइस में आपको एक पैटरन बताया था क्या बता था एक यह अधिकर देने का इस फिकन न वापे इस लाइन को चुआ और अब कर दिखा अगर यह 382 वापस आता तो आज ही तेजी कर देता ठीक है 382 आपको दिख गया नहीं आपा यह नीचे ही गया इसलिए मैंने पूला जब तक यह मंदा ही है मंदा आज इसने किया अब यह मंडे को क्या होगा जैसे इस लेवल को क्रॉस करेगा आप ध्यान दीजेगा इसको 351 के उपर ही खुलेगा आप देख लिजीगा वेनस्टे को 351 के डेफिनेटली उपर खुलेगा और फिर इसको रेजिस्टेंस यहां फेस होगा वेनस्टे को यह लेवल क्या रहा है 455 वेनस्टे को आपको तेजी तब करना है जब 455 को क्रॉस करें 455 को और 351 के उपर स्ट्रॉंग होगा है वेनस्टे को स्ट्रॉंग कर छुट्टी है हमारे इसलिए निफ्टी का भी आपको समझा दिया तो यह 15-0 चार्ट आपको क्या बनागे 351 के उपर स्ट्रॉंग हो जाया गा वेनस्टे को और 360 के उपर स्ट्रॉंग हो जाएगा और फोर फोर फोर्टी के उपर बुलिश हो जाए गया वेनेजडे के लिए बता रहा है और डेली चार्ट क्या बोलता है कि ये वीक हो गया है लेकिन कहीं न कहीं त्रिपल बॉटम जैसा सेफ भी दिखा रहा है त्रिपल बॉटम ठीक है एक बॉटम आठ तरीको दोसो एकिस अठ और क्लोजिंग दे दिया तब इसको कोई भी नहीं बचा सकता है यहां लाने से तेरा आठ्चो के करीब आठ से ठीक है तो यह निफ्टी भी बता दिया मैंने और वीपी सेल भी समझा दिया क्यों तेज है तो बट्स मेरा हो गया एनेलेसिस और बैंक निफ्टी भी देख ल 31,000 तेरा का लोग बना है मैंने बार बार बोला जब तक 31,000 नहीं टूटेगा क्लोजिंग बेसिस तब तक 29,500 का टार्गेट आप नहीं ले सकते हैं अब यह वेनेसिदे को यह भी तेजी से 32,000 की तरफ भागे जा वेनेसिदे को आपको बैंक निफ्टी में कम से कम 500 से 700 यहां पर अगर मैं बैंक निफ्टी कर दूंगा तो बैंक निफ्टी का PCR आ जाएगा आप लोग जो जनरल पिस्ञार देखते हो वह मैं नहीं देखता हूँ इसका PCR मुझे काम कर लगता है तो बैंक निफ्टी का PCR नारह है कि सब्सक्राइब बैंक निप्टी का PCR आप देखो 0.63 आ रहा है तो यह भी जबर्दस बाउंस बैक करेगा बैंक निप्टी कर जब भी 0.65 के नीचे PCR आता है बाउंस बैक इस कंफोर्म इनने बुल मार्केट 70 के नीचे भी बाउंस बैक दे सकता है तो 65 के नीचे तो डेफिनेटली देगा तो बैंक निप्टी में पीसीर ने 76 हो गया है तो थोड़ा सा फिर भी पीसीर सपोर्टीव है कर दो 63 का था इसलिए तेज खुला था आज अज बैंक निप्टी साइद बहुत तेज खुला था मेरे क्या शुबह आपको देखो 31 साथ सो गया था ना इस पीसीर के कारण गया है तो इसकी गैरेंटी नहीं लेता हूं को गया फुलेगा थोड़ा सा नीचे भी दिखा के फिर लेकिन कीचे का चलू ठीक है तो इस तरह से मैं आपको बोल सकता हूं यह मेरा एनेलिसिस है जे जिनेंद्र जे बोलेना आप जे हिंद्स का भी बता अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक देना ऑसला आप जाए करना सब कुछ आपको यहां पे सब कुछ हैं बता रहा हूं को इस फैमली ट्रीट करना हूं सब को अब लोग भी एजे फैमली तरह लाइक के बटनता वा दिख धन्यवाद जे जिनेंद्रा जे पोलना